दोस्तों, वो दौर काफी पीछे छूट गया है जब फिल्मों में रोमांटिक सीन को दिखाने के लिए दो फूलों को साथ में हिला दिया जाता था और दर्शक शर्म के मारे आंखें मूंद लेते थे। लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि आजकल वेब सीरीज और फिल्मों में वो सब कुछ खुलेआम दिखाया जाता है जिसे समाज चार दीवारी के अंदर ही रखना चाहता है। और कुछ OTT platform तो ऐसे भी हैं जो Intimate Scene के अलावा भाभी देवर और जीजा साली जैसे रिश्तों में भी जबरदस्ती का मिठास डालने की कोशिश करते रहते हैं। अब इन सभी चीजों को देखकर मन में ये सवाल तो उठता ही होगा कि क्या हीरो हीरोइन सच में ये सब करते हैं या फिर सब कैमरे का धोखा होता है। और अगर ये धोखा सच में होता है तो आइए बताते हैं कि ये कैसे होता है। अब आज के समय में Indian film industry intimate scenes के मामले में काफी अपग्रेड हो गए हैं, जैसे कि आप Made in Heaven, Four More Shot Please और सेक्रेड गेम्स या फिर ऑल्ट बालाजी की Gandi baat जैसी सीरीज और जिस्म मर्डर जैसी फिल्मों में ये देख सकते हैं। हालांकि इस तरह से ओपनली Intimate Scenes को दिखाना हॉलीवुड में काफी समय पहले से पॉपुलर है, लेकिन अब भारतीय फिल्म इंडस्ट्री भी इसे ओपनली ले रही है और फिल्में चाहे कैसी भी हों उसमें कहीं ना कहीं ऑडियंस के डिमांड के हिसाब से इंटीमेसी को दिखाया जाता है। और अगर आप ऐसा सोचते हैं कि आपके चहीते एक्टर और एक्ट्रेसेस एंटरटेनमेंट के लिए वो सब कुछ करते हैं जिसे देखकर आप मन ही मन मुस्कुराते हैं, तो ये भ्रम अपने मन से निकाल दीजिए, क्योंकि असल में कुछ भी नहीं होता। ये सब टेक्नोलॉजी का कमाल होता है। ठीक वैसे ही जैसे हीरो के एक लात मारने से गुंडा हवा में उड़ जाता है और एक किक मारने से तूफान आ जाता है। अब ये सब चीजें स्क्रीन पर होते हुए तो आपको दिखती हैं, पर असल में ये इम्पॉसिबल है जिसे आपके एंटरटेनमेंट के लिए क्रिएट किया जाता है। कुछ इस तरह से Intimate Scenes को भी सिनेमेटोग्राफी की तकनीक की मदद से इल्यूजन क्रिएट करके दिखाया जाता है और इस तरह के शॉट्स को ब्यूटी शॉट्स कहते हैं, जिसमें तरह तरह से किस, एक दूसरे को हग करना और सेक्सुअल सीन्स भी शामिल होते हैं। ऐसे सीन को शूट करते वक्त कैमरा एंगल को इस तरह से रखा जाता है जिससे आपको लगता है कि उन्होंने कपड़े नहीं पहने, जैसे कि जब तक है जान फिल्म का वो शॉट जिसमें शाहरुख और कैट सर्द मौसम में खुली छत पर ब्लैंकेट में सिमट रहे होते हैं। ऐसा नहीं है कि हर शॉट में इल्यूजन क्रिएट किया जाता है, कई सीन्स में हीरो और हीरोइन एक दूसरे के बेहद करीब भी आ जाते हैं, लेकिन ऐसा करना उनकी मजबूरी नहीं होती, सब कुछ उनके कॉन्सेंट से होता है। वो जब फिल्म साइन करते हैं उस वक्त ही उनके कॉन्ट्रैक्ट में सब कुछ साफ साफ लिखा होता है कि हीरो या फिर खास करके हीरोइन के शॉट के लिए कितनी कंफर्टेबल है। बड़े बड़े स्टार तो अपने सीन में ओरिजिनलिटी रखने के लिए अपने बॉडी डबल का भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे जहां चेहरा दिख रहा है उस शॉट को वो खुद करते हैं, लेकिन जहां सिर्फ बॉडी दिखती है वहां उनकी बॉडी डबल इस सीन को पूरा करते हैं। लेकिन 70 mm के पर्दे पर आपको इस बात की भनक भी नहीं लगती। अब आप पूछेंगे कि लिप टू लिप किस का क्या है, वो तो असल में ही करते होंगे। तो इसका जवाब है कि जो हीरोइन अपने हीरो के साथ कंफर्टेबल होती है वो तो ये सीन कर लेती है, पर कुछ एक्ट्रेस काजल अग्रवाल जैसी भी होती है जो एंड टाइम पर लिप टू लिप किस करने से मना भी कर देती है। फिर डायरेक्टर को ग्रीन बॉल और VFX का सहारा लेना पड़ता है। दो लफ्जों की कहानी के सेट पर डायरेक्टर डिमांड का हवाला देते हुए साउथ एक्ट्रेस काजल अग्रवाल को रणदीप हुड्डा को किस करने के लिए मना ही लेते हैं। ये तो हो गई फिल्मों की बात, लेकिन अगर बात आजकल की वेब सीरीज की करें जिसमें जम के एडल्ट कंटेंट दिखाए जाते हैं, तो उसके बारे में फिल्म डायरेक्टर कहते हैं कि ये मार्केट की डिमांड है, हम नहीं करेंगे तो कोई और कर लेगा। बात सही भी है, अब लोग देखते हैं तभी ऐसे कंटेंट तैयार भी किए जाते हैं। वेब सीरीज में भी ज्यादातर टेक्नोलॉजी का कमाल ही होता है, पर न्यू कमर्स के पास अपनी मर्जी के हिसाब से सब कुछ करने की आजादी नहीं होती। उनके लिए दो ही ऑप्शन होते हैं, या तो करो या फिर साइड हो जाओ। पर वहां भी ऐसी समस्या ज्यादा देखने को नहीं मिलती, क्योंकि सभी ओपन माइंडेड और आर्टिस्ट माइंड के लोग होते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि उन्हें कहीं और काम नहीं मिला, इसलिए एडल्ट कैटेगरी की फिल्में वो करते हैं, क्योंकि उल्लू जैसी वेब सीरीज की हीरोइन बनने के लिए भी ऑडिशन की लंबी लाइन लगी होती है। और जब उनकी शूटिंग होती है तो इस बात का पूरा ख्याल रखा जाता है कि एक्ट्रेस ज्यादा से ज्यादा कंफर्टेबल फील करे, जिसके बारे में खुद Nehal Vadolia ने बताया, जो ऑल्ट बालाजी की Gandi baat सीजन 3 और Mastram जैसी सीरीज में बतौर एक्ट्रेस काम कर चुकी हैं, कि बाकी सीन की तरह Intimate Scene को भी डिजाइन किया जाता है ताकि सब कुछ आसानी से हो और एक्ट्रेस को कोई दिक्कत भी ना हो। और इस तरह के सीन को शूट करते वक्त सेट पर बहुत ही कम लोग मौजूद होते हैं। और तो और इंटीमेसी सीन के लिए डायरेक्टर इंटीमेसी स्पेशलिस्टों को भी रखते हैं, जो कुल मिलाकर इंटीमेट सीन के शूटिंग को रेगुलेट करते हैं। भारत की सर्टिफाइड इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर आस्था खन्ना के मुताबिक पहले पश्चिम तक में इंटीमेसी कोऑर्डिनेटर की कोई भूमिका नहीं होती थी। वो तो मीटू आंदोलन और हॉलीवुड के अहम अभिनेत्रियों के बड़े खुलासे करने के बाद 2018 में HBO के पहले शो the ड्यूज के लिए इंटीमेसी कंसल्टेंट शूटिंग के फॉर्मेट में लाया गया था, जिसका काम इंटीमेट सीन से पहले फिल्म के आर्टिस्ट के साथ वर्कशॉप करना, शूटिंग के लिए कुछ नियम तैयार करना, आर्टिस्ट के कंफर्ट लेवल चेक करना और इसके साथ साथ एक्सपोज्ड सीन के वक्त उनके प्रोटेक्शन क्लॉथ का अरेंजमेंट करना, ताकि स्क्रीन पर भले ही वो आपको इंटरकोर्स करते हुए नजर आए, पर बिहाइंड the scene उनके प्राइवेट पार्ट भी एक दूसरे से टच ना हो, उसका पूरा ख्याल रखा जाता है। कुल मिलाकर ऑडियंस डिमांड को देखते हुए 30 सेकंड का मसाला सीन को शूट करने में 4 गुना ज्यादा मेहनत लगती है और आपकी डिमांड है कि खत्म होने का नाम नहीं लेती। हम तो यही सजेस्ट करेंगे कि कोई भी कंटेंट देखो तो सूझबूझ के देखो, नहीं तो उसका आपके दिमाग पर विपरीत असर भी पड़ सकता है। बाकी आज के लिए इतनी ही जानकारी काफी होगी, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपको ये जानकारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जम के शेयर कीजिएगा। मिलेंगे फिर किसी और सफर में, तब तक के लिए शुक्रिया।